जय हिंद साथियों, मेरा नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ीज़ और मैं मध्य विद्यालय गढ़हरा प्रखंड बरौनी ज़िला बेगूसराय में स्नातक ग्रेड शिक्षक के पद पर पदस्थापित हूँ। मेरी शैक्षणिक योग्यता स्नातकोत्तर है और प्रशैक्षणिक योग्यता बीएड है। मेरे गांव का नाम नूरपुर है, जिसका अपना एक स्वर्णिम इतिहास रहा है। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह जी अपने छात्र जीवन में नूरपुर गांव में रहकर अध्ययन अध्यापन किया करते थे। देश के बड़े गांधीवादी विचारक और पटना गांधी संग्रहालय के डायरेक्टर सह फाउंडर डॉक्टर रज़ी अहमद की जन्मस्थली भी नूरपुर है। उन्होंने इंग्लिश, हिंदी और उर्दू तीनों भाषाओं में सैकड़ों पुस्तकों की रचना की है। पूर्व में उनकी एक रचना जो जयप्रकाश नारायण पर थी लिखी हुई, क्लास टेंथ के उर्दू पुस्तक में भी चला करती थी। अब मैं अपने स्कूल पे आता हूँ। जैसा कि मैंने बताया कि मेरे स्कूल का नाम मध्य विद्यालय गढ़हरा है, जहाँ टोटल पंद्रह शिक्षक हैं, छः सौ इकतीस बच्चे हैं, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में हुई थी। उससे पूर्व वहाँ पर पुस्तकालय हुआ करता था, जिसमें राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी अध्ययन करने के लिए आया करते थे। ये मेरे लिए अपने आप में गर्व की बात है कि मेरा उस विद्यालय से संबंध है जिस विद्यालय का नाम राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी के साथ जुड़ा हुआ है। मेरा जो क्लस्टर विद्यालय है मध्य विद्यालय बा, बारो, वो राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी का प्राथमिक पाठशाला है। उस विद्यालय में बिहार सरकार में मंत्री रह चुके रामचरित्र सिंह जी ने भी पढ़ाई की। पटना हाई कोर्ट के पहले जज ताहिर हुसैन साहब ने भी उस विद्यालय से पढ़ाई की। इन तमाम लोगों की प्राथमिक पाठशाला है। अब मैं ज़िला पे आता हूँ। मेरा जो ज़िला है बेगूसराय, ये बिहार की उद्योग नगरी है। दूसरे शब्दों में कहूँ तो मैं औद्योगिक राजधानी है, जहाँ मैंने बताया ही कि करीब मेरे गांव के करीब ही बरौनी तेल शोधक कारखाना है और तकरीब करीब में ही यहाँ फर्टिलाइज़र कारखाना है, चार किलोमीटर के फासले पर, पाँच किलोमीटर के फासले पर बी टी पी एस हैं और देवना गांव में तो एक सौ से भी ज़्यादा कारखाना मौजूद है। सिर्फ कारखाना ही के लिए नहीं, बल्कि यहाँ ऐसे भी स्थान हैं, मंदिर मस्जिद, जिसके लिए भी ये बेगूसराय ज़िला काफ़ी प्रचलित है। यहाँ नौलखा मंदिर है, जिसका इतिहास भी बहुत स्वर्णिम है, जिसको देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। लखमीनिया में एक मस्जिद है जो जो तकरीबन पाँच सौ साल से भी पुरानी मस्जिद है, जिसको देखने के लिए भी लोग दूर दूर से आते हैं। जयमंगलागढ़ में एक मंदिर है, जिसको देखने के लिए भी लोग दूर दूर से आते हैं। कांवर झील है, जहाँ सर्दी का मौसम जैसे अभी शुरू हो गया है तो सर्दी के मौसम में साइबेरिया से पलायन करके हज़ारों की तादाद में पक्षी वहाँ आते हैं और आप जब वहाँ जाएंगे तो देख आपको बहुत ही वहाँ का जो दृश्य होगा बहुत सुंदर और बहुत ही खुशनुमा मंज़र आपको देखने के लिए मिलेगा। तो कांवर झील है जिसको देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। वो पर्यटन स्थल है, पिकनिक स्थल भी है, लोग पिकनिक मनाने के लिए भी वहाँ जाते हैं। एक जनवरी को जाएंगे तो काफ़ी वहाँ जमावड़ा लगा रहता है। तो कुल मिलाकर ये संक्षेप में मेरे ज़िला का परिचय था। अब मैं आता हूँ श्री अरविंदो सोसाइटी और ZIIEI की तरफ कि ZIIEI जो श्री अरविंदो सोसाइटी की तरफ से ये जो शुरू किया गया जो अभियान है, ये अपने आप में काफ़ी सराहनीय है, बहुत ही काबिल तारीफ़ है। जितनी भी प्रशंसा की जाए इसकी वो कम है। एक ऐसा प्लेटफॉर्म, एक ऐसा मंच पूरे देश के शिक्षकों को प्रदान किया है, जिस मंच के माध्यम से शिक्षा और जो शिक्षण का काम का काम होता है, जो शिक्षण की प्रक्रिया होती है, उसको श्री अरविंदो सोसाइटी ने काफ़ी सुगम बना दिया है, काफ़ी आसान बना दिया है। और ये जो अभी इनोवेटिव पाठशाला जो चल रहा है, इसके माध्यम से शिक्षकों के अंदर जो अवेयरनेस, उनको जो जागरूक किया जा रहा है, ये भी अपने आप में बहुत ही सराहनीय का काम है, सराहनीय कार्य है। मैं इसके लिए Shri Aurobindo society, ZIIEI एवं HDFC bank को दिल की गहराइयों से धन्यवाद देता हूँ। दो एक दो हज़ार बीस को मैंने संकुल स्तरीय विज्ञान एवं कला प्रदर्शनी का आयोजन करवाया था। इस क्रम में उस विद्यालय को करीब से जानने का मुझे मौका मिला। मैंने देखा जिस भवन में राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी और ये दोनों हस्तियों ने पढ़ाई की थी, वो जीर्ण शीर्ण स्थिति में था। ग्रामीणों से बात करने के बाद पता चला कि उन लोगों ने काफ़ी प्रयास किया, लेकिन उसका कुछ भी नहीं हो सका। अंतोगत्वा उसकी जिम्मेदारी मैंने ली और काफ़ी तगोदौ के बाद, काफ़ी भाग दौड़ करने के बाद, काफ़ी परिश्रम करने के बाद उसका निष्कर्ष जो फलाफल निकल के आया वो काफ़ी मेरे लिए संतोषप्रद था कि तकरीबन 10 लाख की राशि उसके लिए आवंटित हुई और उसका काम बहुत जल्द ही शुरू होने वाला है। ये मेरे लिए अपने आप में गर्व और ख़ुशी की बात है।
तो संक्षेप में मेरा और मेरे क्लस्टर स्कूल का परिचय था। साथ ही साथ हमारे जो प्रशिक्षक महोदय हैं श्री सुमन सौरभ सर, उनको भी दिल की अमीक गहराइयों से मैं धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ कि बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोगों को वो टीच कर रहे हैं और बहुत ही अच्छा लग रहा उनके साथ में जुड़ करके। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी बात को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।